Welcome back to my channel ThinkCode and today's Leetcode challenge is maximum ice cream bars. तो इस क्वेश्चन में क्या करना है, बेसिकली तुम्हारे पास कॉइन्स दे रखे हैं, ठीक है, लिमिटेड नंबर ऑफ कॉइन्स है और तुम्हें क्या करना है, maximum number of ice cream उठानी है। तो हर एक आइसक्रीम का प्राइस दे रखा है, जैसे इस आइसक्रीम का प्राइस है वन, फिर अगली वाली आइसक्रीम का प्राइस है थ्री, टू, फोर, वन, और तुम्हें क्या करना है, maximum number of ice creams उठानी है और तुम्हारे पास कॉइन्स हैं लिमिटेड। तो तुम क्या करोगे, जो सस्ती सबसे कॉइन है उसको पहले उठाओगे, है ना, क्योंकि तुम्हें क्या करना है, maximise number of ice creams. तो तुम्हें नंबर ऑफ आइसक्रीम्स को मैक्सिमाइज़ करना है, ठीक है। तुम्हें कॉस्ट से कोई मतलब नहीं है, तो तुम सबसे सस्ती वाली पहले उठाओगे, ठीक है, तो क्योंकि वो उससे तुम्हारे कॉइन्स क्या होंगे और ज़्यादा बचे हुए होंगे, ठीक है। तो जैसे ये एग्जांपल है ना, तो इसको हमने क्या कर दिया, सॉर्ट कर दिया, ठीक है, सॉर्ट कर दिया तो ये आ जाएगा वन वन टू थ्री फोर। अब मैं क्या करूँगा, मेरे पास कॉइन्स जितने हैं उनसे मैं उठाता जाऊँगा। तो इस वन को मैं उठा सकता हूँ क्या, क्योंकि सेवन माइनस वन क्या है, पॉजिटिव है, तो इसको उठा सकता हूँ, तो इसको उठा लूँगा मैं। फिर मेरा कॉइन्स कितने हो जाएंगे, छः हो जाएंगे। तो छः माइनस वन क्या ग्रेटर देन ज़ीरो है, हाँ है, तो इसको भी उठा सकता हूँ। तो मेरे कॉइन्स कितने हो जाएंगे, फाइव हो जाएंगे, ठीक है। तो क्या five minus two greater than zero है, हाँ है, तो इसको भी उठा सकता हूँ मैं। तो अब मेरे कॉइन कितने हो जाएंगे, थ्री हो जाएगा, ठीक है। दो यहाँ चले जाएंगे तो कॉइन कितने हो जाएंगे, कॉइन्स हो जाएंगे फाइव माइनस टू, ठीक है। दो यहाँ यूज़ कर लूँगा मैं। अब मेरे कॉइन कितने हो गए, थ्री हो गए। अब मैं इस थ्री से इस थ्री को उठा सकता हूँ क्या, three minus three is greater than zero, हाँ उठा सकता हूँ, तो इसको भी उठा लूँगा मैं। तो कॉइन कितने हो जाएंगे, ज़ीरो हो जाएंगे, ठीक है। अब ज़ीरो कॉइन से मैं क्या इसको उठा सकता हूँ क्या, तो zero minus five not greater than zero, तो इसको नहीं उठा सकता। तो मैंने कितने उठा लिए, चार उठा लिए, चार आइसक्रीम बार उठा लिए, तो मैं इसको रिटर्न कर दूंगा फोर। तो इतना ही करना है क्वेश्चन में, ठीक है। तो हमने क्या करा, हमने सॉर्ट कर दिया, फिर हम एक एक पे गए और coins minus cost of I अगर ग्रेटर देन ज़ीरो है तो हम उसको उठा सकते हैं, तो हम काउंट को प्लस प्लस कर देंगे, ठीक है, और कॉइन्स को हम उतना ही माइनस कर देंगे कॉस्ट ऑफ आई से, ठीक है। Coins equal to coins minus cost of I, और रिटर्न कर देंगे हम count. So that's it for this question. Hope you like it. Please subscribe to the channel, also like the video and comment down below if you understood it fully. Like, subscribe, comment.
And also uh, what is the time complexity for this question? It's n log n, because we are sorting the array. And what is the space? Space, we are not using any extra space, so space is O of 1. This is space O of 1, we, we haven't used any extra space. ठीक है, जो कॉस्ट एरे दे रखा है वही यूज़ करा है हमने, हमने कोई एक्स्ट्रा स्पेस यूज़ नहीं करी, कोई ऐसा नया एरे नहीं डिक्लेयर करा है हमने, तो इसके लिए स्पेस हो गई ओ ऑफ वन और टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो गई O of n log n. So that's it for this question. Hope you like it. Please subscribe to the channel. Thank you.